दोस्तों, जितने भी छात्र यूपी लेखपाल मुख्य परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत ही अच्छा बुक बताने वाला हूं, जो है अग्रवाल एग्जाम कार्ड पब्लिकेशन का। जी हां दोस्तों, इस बुक में आपको लेखपाल भर्ती परीक्षा से संबंधित जितने भी प्रश्न हैं जो विगत वर्षों में जो पूछे गए हैं और जो यूपी लेखपाल के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वो सारे क्वेश्चन आपको मात्र एक बुक में मिल जाएगा। आपको किसी और दूसरे बुक की जरूरत नहीं पड़ेगी और सारे सब्जेक्ट के यहाँ पर क्वेश्चन आपको देखने को मिलने वाले हैं। आइए इस बुक के बारे में थोड़ा सा दिखा देते या इस बुक का इंडेक्स है। इसकी खास बात यह है कि इसमें आपको क्वेश्चन प्रीवियस जो हैं वो सारे देखने तो मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर सारी चीज़ें टॉपिक वाइज यानी अध्यायवार और अध्यायवार के बाद में भी उनमें जितने भी सब टॉपिक हैं, जैसे मान लो प्राचीन भारतीय इतिहास से जितने भी प्रश्न अब तक पूछे गए हैं वो यहाँ पर आए हैं। उसके साथ साथ जैसे प्राचीन भारतीय इतिहास में इतिहास जानने के स्रोत हो गया, वैदिक सभ्यता हो गया, इनको अलग अलग आपको देखने को मिल जाएगी कौन सा टॉपिक से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं और कौन कौन से क्वेश्चन हमारे इंपॉर्टेंट हैं यूपी लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए। तो ये बुक बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली है, आपको और किसी बुक्स के या प्रीवियस पेपर अलग अलग ढूंढने की जरूरत नहीं है। यूपी लेखपाल से संबंधित जितने भी प्रश्न अब तक पूछे गए हैं और जितने भी संबंधित प्रश्न वो इस बुक में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो आप इस बुक को जरूर परचेज करें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप मार्केट में भी ईजिली इसको परचेज कर सकते हैं।
हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल be topper में। सो फ्रेंड्स, आज है 19 दिसंबर और 19 दिसंबर को दोस्तों यूपी ट्रिपल एस सी की तरफ से यूपी लेखपाल भर्ती परीक्षा को लेकर बहुत बड़ी अपडेट निकली है। बिल्कुल ऑथेंटिक एंड ऑफिशियल है दोस्तों, विथ प्रूफ आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूं। तो वीडियो को कहीं भी स्किप मत किया करो। वीडियो अगर अच्छी लगे तो एक लाइक जरूर किया करें दोस्तों। और चैनल पर नए हैं यूपी लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर ऑन कर लेना। एक बार हमारे चैनल पर विजिट करना, हम gramin parivesh के जो आपके ऑफिशियल सिलेबस में चैप्टर दिए गए हैं उन chapterwise बहुत सारे क्वेश्चन करवा चुके हैं, बहुत सारे क्लासेस हो चुके हैं दोस्तों। आप लोग रेगुलर क्लासेस लीजिए, बहुत अच्छा लगेगा। आप एक बार देखें क्लास, हमारा बहुत हेल्पफुल क्लास होने वाली है। प्लेलिस्ट भी बना हुआ है जितनी भी क्लासेस हो चुकी हैं दोस्तों। तो यूपी लेखपाल की तैयारी अगर करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ऑन कर लेना। साथ ही साथ हमारे Telegram ग्रुप को ज्वाइन कर लो, वहाँ पर gramin parivesh वगैरह के बहुत सारे नोट्स और पीडीएफ फाइल वगैरह भी मिलती रहती है आपको। तो लिंक आपको Telegram का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आते हैं खबर पर दोस्तों, और अच्छी लगा करे तो प्लीज़ लाइक करके जाया करो दोस्तों। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, भर्ती परीक्षाओं में सेंधमारी रोकने के लिए बनी रणनीति। अब बड़े शहरों में ही, ही भर्ती परीक्षाओं के केंद्र बनेंगे। ये सारे जो आ, काम किए जा रहे हैं ये यूपी लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए ही किए जा रहे हैं। देख सकते हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग भर्ती परीक्षाओं में धांधली रोकने के लिए अधिक पुख्ता इंतजाम करने जा रहा है। प्रदेश के बड़े शहरों के सरकारी व सहायता प्राप्त स्कूलों को सेंटर बनाने से पहली प्राथमिकता दी जाएगी। केंद्र बनने के लिए सीसीटीवी कैमरा,
और अन्य ज़रूरी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का होना भी ज़रूरी होगा। छोटे शहरों में बहुत ज़रूरी होने पर ही परीक्षा केंद्र बनाया जाएगा। आयोग परीक्षा केंद्र बनाने के संबंध में जल्द ही नया दिशा निर्देश जारी करने जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, जो आप लोग अपने ज़िले के बगल वाले पड़ोसी ज़िले में आप लोग जाके परीक्षा दे आते थे, हो सकता है कि अब आपको दूर दूर जाना पड़े परीक्षा देने के लिए। और ये सारी चीज़ें की जा रही है ताकि परीक्षा में नकल और सेंधमारी को रोका जा सके, धांधली को रोका जा सके। खैर, आप सबको कहना ही क्या है, यूपी ट्रिपल एस सी को जानते हो, बड़ी बड़ी परीक्षाओं में धांधली हो चुकी है दोस्तों। जल्द होनी है तीस हज़ार भर्तियाँ। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग समूह गा के विभिन्न पदों पर करीब तीस हज़ार पदों पर भर्तियाँ कराने जा रहा है। ए एन एम के नौ हज़ार दो सौ बारह पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन निकाला जा चुका है। लेखपाल के सात हज़ार आठ सौ बयासी पदों पर भर्ती के लिए जल्द विज्ञापन निकालने की तैयारी है। बिल्कुल लेखपाल पर ही काम चल रहा है, आयोग में नोटिफिकेशन पर काम चल रहा है। इसके अलावा कृषि प्रवर्धिक, गन्ना पर्यवेक्षक व समान योग्यता वाले पच्चीस सौ पद, कनिष्ठ सहायक आँसू लिपिक व समान योग्यता वाले दो हज़ार पद, प्रयोगशाला एक्सरे तकनीशियन के बारह सौ पद समेत अन्य रिक्त पदों पर भर्तियां होने वाली है दोस्तों। तो अगला जो काम है दोस्तों वह है लेखपाल भर्ती का विज्ञापन जारी होना, और यह विज्ञापन आपको दो चार दिन के अंदर देखने को मिल जाएगा। बिल्कुल आयोग जो है वह यूपी लेखपाल भर्ती विज्ञापन पर ही काम कर रहा है और ये जो नए नए रणनीति बना रहा है ये इन्हीं भर्ती परीक्षाओं के लिए ही बना रहा है दोस्तों, सेंधमारी, नकल और धांधली रोकने के लिए। खैर आप लोग देख सकते हैं कितनी सारी परीक्षाओं में धांधली हो चुकी है। यूपी टेट का मामला यहाँ पर अभी सामने आया है जो कि बहुत बड़े पैमाने पर हुआ है। खैर यहाँ पर देख सकते हैं आंखों की पुतलियों की स्कैनिंग होगी। यहाँ पर देखिए यूपी टेट में का पर्चा आउट होने के बाद आयोग और अधिक सतर्कता बरत, बरत रहा है। आयोग के अध्यक्ष प्रवीण कुमार का कहना है कि मुन्ना भाइयों को रोकने के लिए अंगूठे का निशान, आंखों की पुतलियों की स्कैनिंग की व्यवस्था कराई जा रही है। प्रश्न पत्र लीक या आउट न होने पाए इसके लिए और अधिक पुख्ता इंतजाम कराए जा रहे हैं। एजेंसियों का चयन, पर्चा बनवाने के बनवाने, इससे इसे कोषागार में रखने और इसकी गोपनीयता बनाए रखने पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर जो बातें हो रही हैं वो तो बहुत जिम्मेदाराना बातें हो रही हैं, लेकिन कहाँ तक ये काम करती है, कहाँ तक ये सेंधमारी को रोकती है, नकल को रोकती है, ठीक है, ये तो वक्त बताने वाला है दोस्तों। आयोग की टीम रखेगी निगरानी निगरानी आयोग की होने वाली सभी भर्ती परीक्षाओं परीक्षाओं पर एक ही एक टीम नज़र रखेगी। आयोग के वरिष्ठ सदस्यों की एक टीम बनाई जाएगी। इस टीम की निगरानी में परीक्षा केंद्र का चयन किया जाएगा। डीएम से स्कूलों की सूची मांगी जाएगी, उनके द्वारा जो भी सूची दी जाएगी उसका परीक्षण कराया जाएगा। गैर दागी स्कूलों को केंद्र बनाया बनाया जाएगा, यानी जो अब तक उनको कोई भी उन पर कोई भी दाग नहीं लगा है, अच्छे से परीक्षा संपन्न होती जिस सेंटरों में, उन्हीं को ही सेंटर बनाया जाएगा। और बड़े-बड़े शहरों में कोशिश की जाएगी सेंटर बनाया जाए, ठीक है। छोटे शहरों छोटे ज़िलों में यहाँ पर सेंटर बनाने के लिए जो काम है वह सोच रहा है आयोग कि हम इस बार बड़े शहरों में ही सेंटर बनाएं, जब ना रहे तभी हम स्कूलों में और गाँवों में सेंटर बनाएंगे, यानी कि छोटे शहरों में हम सेंटर बनाएंगे ताकि नकल जो है वो रोका जा सके और जो दागी सेंटर हैं उनको बाहर करके। और बहुत सारी यहाँ पर नई चीज़ें भी आयोग इस बार करने वाला है, जैसे कि स्कैनिंग वगैरह, ठीक है, पर्चा आउट ना होने पाए। साथ साथ एजेंसियों का चयन जो करेगा उसमें भी बहुत ज़्यादा सतर्कता बरतने का बात कर रहा है, पर्चा बनवाने में जिनको दिया जाएगा। साथ ही साथ उस जगह का जहां कोषागार जहां पर पर्चा रखा जाएगा उसकी भी गोपनीयता बनाने पर विशेष ध्यान दे रहा है। और यूपी ट्रिपल एस सी से जल्द ही आपको यूपी लेखपाल भर्ती विज्ञापन देखने को मिलेगा। एक दो तीन दिन के अंदर ही कभी भी आपका नोटिफिकेशन जारी हो सकता है। ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगा। मैं एक वीडियो बना दूंगा कैसे आप यूपी लेखपाल के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों ट्रिपल सी की रिक्वायरमेंट खत्म हो गई है, ट्रिपल सी हो या ना हो कोई दिक्कत नहीं अब आगे, लेकिन आगे की परीक्षाओं में हो सकता है ट्रिपल सी की जरूरत। तो अगर आपने ट्रिपल सी नहीं कर रखा है तो ज़रूर कर लो दोस्तों, बहुत ज़्यादा यहाँ पर अभी डिमांडिंग में है ट्रिपल सी, ठीक है। कई सारी भर्तियों में नहीं, सी ग्रेड की सभी भर्तियों में लगभग लगभग ट्रिपल सी कंपलसरी हो गया है। इसमें इसकी नियमावली में ट्रिपल सी नहीं था, इसलिए इसमें ट्रिपल सी नहीं लगाया गया है। चकबंदी लेखपाल जो भर्ती विज्ञापन आएगा उसका भी, उसमें भी ट्रिपल सी नहीं मांगा जाएगा, ये बिल्कुल बात तय हो चुकी है। तो आप लोग तैयारी में जुट जाओ, सिलेबस जारी हो चुका है, फिर इंतजार किस बात का भाई, अपने समय को यूटिलाइज करो। जो भी सिलेबस में आपको टॉपिक दिए गए हैं टॉपिक वाइज क्लासेस पढ़ो, अभी प्रैक्टिस सेट या फिर क्वेश्चन में ना फंसो। अभी आप केवल chapterwise क्वेश्चंस को लगाओ, जैसे कि हमारे चैनल पर आप देख सकते हैं जाकर gramin parivesh की सारे chapterwise क्लासेस चल रहे हैं और chapterwise यानी कि जितने जो भी चैप्टर दिया है उसी से रिलेटेड क्वेश्चन करवा रहा हूँ। उनके Pdf फाइल भी आपको Telegram पे फ्री में दे रहा हूँ। Telegram का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिल जाएगा, आप जाकर देख सकते हैं। सारी क्लास के Pdf अवेलेबल है, वहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। क्लासेस हमारे बहुत सारे हो चुके हैं यूपी लेखपाल के, आप उसको देख सकते हैं। तो चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ऑन कर लो दोस्तों। और ये न्यूज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और इसको शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, ताकि ये खबर सभी छात्रों तक पहुंच सके। तो आप लोग भाई बस तैयारी में जुटे रहो, आवेदन तो कभी भी हो जाएगा। अपना जो समय है जब सिलेबस आयोग ने जारी कर दिया एएनएम का, उसके, उसके एक हफ्ते बाद विज्ञापन भी जारी हो गया। तो ये यूपी लेखपाल का जब सिलेबस जारी हो चुका है तो निश्चित है कि लेखपाल विज्ञापन भी बहुत जल्द जारी होने वाला है। तो आप ये मत सोचो कि विज्ञापन कब आएगा, विज्ञापन कब आ जाएगा, आप तैयारी में जुट जाओ भाई, बस तैयारी करते रहो, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक शेयर करके जाना। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को अंत तक देखने के लिए।